हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दीपिका और मेरे ParthPihuKitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं जो रेसिपी आप लोग के साथ में शेयर करती हूँ, अगर वो रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही में बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा, उससे मेरी न्यू रेसिपी के नोटिफिकेशन आप तक आते रहेंगे। और अगर आप मेरी रेसिपी ट्राई करते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपकी कमेंट से मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए फिर आज हम बनाने जा रहे हैं।
तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ दीवानी हांडी, जो कि बहुत ही टेस्टी एंड यमी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी भी बन जाती है। और ये देखिए, देखकर ही मन कर रहा होगा खाने का। अगर आपने रेसिपी लास्ट तक देख लिया तो आप इसे ज़रूर बनाएंगे और रेसिपी को आप लास्ट तक देखिएगा ताकि आप इसे बनाएं और ट्राई करिएगा। तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स, मैंने जो भी इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे ले रखे हैं, ये देखिए मैंने एक मिर्ची लिया है, थोड़े से लहसुन लिए हैं बड़े बड़े पीसेस में, अदरक लिए महीन महीन काट लिया है, और ये लिया है लहसुन जो कि दो से तीन लहसुन एकदम महीन महीन मैंने काटा है, और ये दस से बारह काजू हैं, और ये चार टमाटर हैं जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है, और ये चार प्याज हैं जिसे एकदम पतले पतले पीसेस में मैंने काटा है। फ्रेंड्स, प्याज को आप एकदम पतले पतले पीसेस में ही काटना है। और ये बीन्स है, एक कटोरी मैंने बीन्स लिया है जो कि बड़े बड़े पीसेस में काटी, एक कटोरी मटर है, गाजर है और पनीर है। जो जो भी सब्जियां मैं ले रही हूँ वो वो ऑप्शनल है, आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी सब्जियां ले सकते हैं। गोभी है थोड़ी ज़्यादा ली है। यहाँ पर मैंने दो आलू लिए हैं जिसे मैंने एकदम महीन महीन काटा है, ये भी ऑप्शनल है, आप ले सकते हैं या तो स्किप भी कर सकते हैं। ये थोड़े से खड़े मसाले हैं जिसमें दो तेज़पत्ता है, दो लाल मिर्च है, साबुत लाल मिर्च, दो इलायची है, काली मिर्च है छः से सात काली मिर्च है, छः से सात लौंग है। और ये सारी सब्जियां मैंने ले रखी हैं। सब्जियां आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और जो भी आपको पसंद है वो ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने तेल लिया है, रिफाइंड ऑयल, और एक हांडी ले रखी है। आप अगर आपके पास में हांडी है तो ठीक है, नहीं तो फिर आप कोई भी बर्तन में इसे बना सकते हैं। दीवानी हांडी का मतलब है जिसमें भी प्याज भूंज कर अलग से निकाल कर पड़ता है। इस प्याज को भूनना है, कलर चेंज होने तक इसे भूनना है मीडियम फ्लेम पर। और जब ये प्याज एकदम कलर चेंज हो जाएगा, कुरकुरा हो जाएगा, उसी इसी रेसिपी को हम लोग दीवानी हांडी बोलते हैं। वैसे तो मिक्स वेज भी इसी तरीके से बनती है, बस इतना ही अंतर है कि दीवानी हांडी में जो प्याज है वो थोड़ा सा अलग तरीके से पड़ता है। तो ये जो प्याज है देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है, अभी थोड़ा सा कच्चा है तो मैं इसे और भून रही हूँ, इसे मैं नहीं निकालूंगी अभी। और प्याज को बहुत ज़्यादा लाल करके भी नहीं निकालना है क्योंकि प्याज बहुत ज़्यादा गर्म होता है, बाहर आकर और काला हो जाएगा। इसलिए इतनी जितना भी ये कलर में आया है मैं इसे इस कलर में निकाल लूँगी। और मैं इसे छन्नी में निकाल रही हूँ ताकि इसका जो तेल है वो अलग हो जाए और प्याज अलग हो जाए। तो मैंने इसे निकाल लिया, देखिए इस कलर का हो गया ये, और ये ठंडा हो गया है, ये तेल भी निकल आया है। तो मैंने वापस से उसी हांडी को रखा है और इसमें तेल में डाल देती हूँ फ्रेंड्स। और बहुत ज़्यादा मैं ऑयल का यूज़ नहीं कर रही हूँ। यहाँ पर मैं काजू भूंज लेती हूँ, ये काजू हैं, इसको मैं भूंज लेती हूँ इसमें।
और काजू बहुत जल्दी भून जाता है, इसलिए ज़्यादा नहीं भूनना है। अब इसी काजू में मैं यहाँ पर टमाटर डालूँगी, क्योंकि जो टमाटर हैं उसे भी मैं पकाऊँगी। टमाटर को सॉफ्ट होने तक एकदम पकाना है। इसे चला लीजिए। फ्रेंड्स यहाँ पर आप इसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिए, क्योंकि टमाटर इससे जल्दी सॉफ्ट होते हैं। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा, नमक अभी कई बार पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर लहसुन डाल दिए हैं। लहसुन को मैंने छील कर बीच से काट लिया था और अब मैं अदरक भी डाल देती हूँ। एक इंच अदरक होगी, चार पाँच लहसुन की कलियाँ हैं जिसको मैंने बीच से काट कर डाला है और एक हरी मिर्च है। मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार ही डालिएगा। मैंने इसमें पानी डालने जा रही हूँ थोड़ा सा। ये देखिए मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डाला है और अब इसे मैं कवर करके रख दूँगी जब तक ये टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए और पानी आधा रह जाएगा, तब तक मैं पकाती हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने पानी लिया है। इस पानी में मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ क्योंकि मुझे जो सब्जियाँ हैं थोड़ी सी वो उबालनी हैं, जो भी सब्जियों को उबालना है। तो ये पानी थोड़ा खौलने लगा है तो मैं इसमें आलू डाल दे रही हूँ ताकि मुझे जो इसे फ्राई अगर करना हो तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगे, इसलिए मैं इस आलू को उबाल रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर ये स्किप भी कर सकते हैं। तो ये आलू देखिए पक गई है, मैं इसे निकाल लेती हूँ। खौलते हुए पानी में दो से तीन मिनट पकाना है, आलू आपका पक जाएगा। बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है क्योंकि अभी इसे ग्रेवी में भी पकाना है ना तो सब्ज़ी जो हमारी गल जाएगी। तो मैंने वापस से थोड़ा सा नमक डाला है और हल्दी डाली है। अब मैंने गोभी ले रखी है, गोभी मैंने एक छोटा फूल ले रखा है, उसे मैंने अच्छे से धोकर काट लिया है और मैं इसे भी उबाल रही हूँ। इसे सिर्फ दो मिनट पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि गोभी बहुत जल्दी पक जाती है। तो मैंने इस गोभी को भी निकाल लिया है और अब चलते हैं अपनी ग्रेवी के टाइम पर, जहाँ ये देखिए हांडी में जो हमारी ग्रेवी पक रही है, टमाटर बिल्कुल गल गए हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से पानी भी जल गया है। अब मैं इसे ठंडा होने के लिए निकाल लेती हूँ। गरम गरम मत पीसेगा क्योंकि इसकी प्यूरी बनानी है हमें, और अगर गरम गरम पीसेंगे तो जार से निकल कर बाहर आ जाएगा। तो ये देखिए इसे मैं ठंडा कर लेती हूँ और वापस से मैंने यहाँ पर एक हांडी रखी है, मतलब वही हांडी रखी है, धोकर थोड़ा सा धोकर रख लिया क्योंकि सब्ज़ी जल जाएगी इसमें अगर मैं इसे फ्राई करूँगी। तो थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पर सारी सब्जियों को बॉयल कर सकते हैं हल्का हल्का। वैसे तो ये सब्जियाँ जो है डीप फ्राई होती हैं, बट मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता है। तो मैं हेल्दी भी बना रही हूँ और टेस्टी भी बना रही हूँ। तो आप अगर आप हेल्दी भी खाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करिएगा क्योंकि मैं बहुत कम ऑयल में बना रही हूँ। तो थोड़ा सा ऑयल डाला आप, ये जो सब्जियाँ हैं ये डीप फ्राई होती हैं पर मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पर गाजर डाला है, फिर मटर डाला है और फ्रेश वाली मटर है, फ्रोज़न मटर तो जल्दी पक जाती है, इसे पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तो मैंने मीडियम फ्लेम पर इसे कवर करके पका रही हूँ। अगर डीप फ्राई करेंगे तो उसमें तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो सब्ज़ी आराम से पक जाती है, बहुत जल्दी पक जाती है। पर मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, मैं थोड़ा सा ऑयल डाल के इसी में सारी सब्जियों को पका रही हूँ। तो सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, क्रंची बस इतना पकाना है कि हमारी सब्जियाँ पक भी जाएँ और हमें खाने के टाइम पे क्रंच भी इसमें आए। बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, थोड़ी सी साबुत सब्जी रखनी है, हल्का सा कच्चापन होना चाहिए सब्जी में।
तो अब मैं इसमें नमक डाल देती हूँ ताकि हमारी जो सब्ज़ी है वो थोड़ा सा नमक वाली हो जाए, फ्लेवर आ जाए इसमें थोड़ा सा। तो गोभी भी मैंने डाल दिया है, आलू भी डाल दिया क्योंकि गोभी आलू पकी हुई थी तो इसलिए मैंने सबसे लास्ट में डाला है। अगर आप बॉयल नहीं करना चाहते हैं गोभी और आलू को तो सबसे पहले आलू को फ्राई करिएगा। यहाँ पर मैंने कॉर्न ले रखे हैं, जो मार्केट में कॉर्न आते हैं उसको मैंने घर पर उबाला है और एक कटोरी मैंने कॉर्न लिया है। आप ये ऑप्शनल है। सबसे लास्ट में मैंने पनीर डाला है फ्रेंड्स। पनीर मैंने सौ ग्राम पनीर लिया है। जैसे कि मैंने बताया जितनी भी सब्जियाँ हैं वो सारी सब्जियों को आप अपनी पसंद के अनुसार और जैसे भी आपको जो भी सब्जियाँ पसंद है वो डालिए और जो नहीं पसंद है उसे स्किप कर दीजिए। मुझे जो भी पसंद था मैंने वो डाला है। तो देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर प्याज डाला है और इस प्याज में मैं यहाँ पर जो मैंने पेस्ट बना के रखा है ये भी डाल देती हूँ। एकदम फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करना है फ्रेंड्स, एकदम फाइन। तो मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मुझे इस ग्रेवी को पीसने में लगभग एक कप पानी लगा है। और फ्रेंड्स ये जो मैंने मिर्ची लिया था इस समय मैंने टमाटर पर जब मैंने टमाटर फ्राई किए थे उस समय डाल दे डाल देना था, लेकिन मैंने नहीं डाला क्योंकि मेरी जो मिर्ची है वो बहुत सॉफ्ट है, तो इसलिए मैंने ग्रेवी में डालकर इसे पीस लिया है। सारी सब्ज़ी हमारी पक गई है बहुत अच्छी तरीके से, बहुत ज़्यादा गली भी नहीं है और कच्ची भी नहीं है, तो मैंने इसे एक पैन बर्तन में निकाल लिया है। और ये देखिए हमारी जो प्यूरी है वो बनकर तैयार हो गई। देखिए एकदम फाइन पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। इसी तरीके से आपको भी बनाकर तैयार करना है। वापस से एक वही हांडी रखिए, मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और एक चम्मच मैं देसी घी डाल रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर तेल हटाकर पूरा देसी घी ले सकते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन मैंने थोड़ा सा तेल और घी मिक्स करके डाला है फ्रेंड्स। तो जो अब मैंने यहाँ पर लहसुन डाले हैं, वो चार मैंने बड़े लहसुन को एकदम महीन महीन करके काटा था, वो मैंने डाला है, एकदम महीन महीन काट के डालना है। और मैंने तेज़पत्ता, दालचीनी, इलायची, लौंग और काली मिर्च मैंने सब इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा इसको फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है। जैसे ही लहसुन डालिए हल्का सा चलाइए और बाकी सारे आप अपने खड़े मसाले डाल दीजिए। अब मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच हल्दी डाली है और अब मैं यहाँ पर एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ और इसमें थोड़ा सा तीखा वाला भी मिर्च है और मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है। आप अगर यहाँ पर स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर तीखा मिर्च भी डाल सकते हैं। मसाले जले नहीं इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और मसालों को तेल छोड़ने तक पकाना है जब तक मसाले हमारे तेल ना छोड़ दें अच्छे तरीके से। ये देखिए हमारे मसाले अच्छे तरीके से पक गए हैं। तो जो ग्रेवी मैंने बना के रखी थी टमाटर की, प्याज की, लहसुन की और इसमें मैंने मिर्च भी डाल दिया था, वो ग्रेवी मैंने इसमें डाल दिया है। और अब मैंने उसी जार में पानी भरकर एक गिलास मैंने पानी डाला है। पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा। अगर आपको वैसे तो मैं इसे लच्छे पराठे से खाने वाली हूँ, अगर आप इसे चावल के साथ में या किसी और चीज़ के साथ में खा रहे हैं चावल के साथ में, तो थोड़ा सा ग्रेवी ज़्यादा रख लीजिएगा, नहीं तो ग्रेवी थोड़ी कम ही रखिएगा क्योंकि दीवानी हांडी में ग्रेवी बहुत कम होती है। तो मैं अभी पका रही हूँ, गाढ़ी हो जाएगी थोड़ी देर में, मैंने थोड़ा सा कम ही पानी डाला है। तो ये अदरक है, उसे मैंने बड़े बड़े पीसेस में, पतले पतले पीसेस में काटे हैं, इसे भी मैंने डाल दिया है। और मुझे नमक थोड़ा सा कम लग रहा है क्योंकि बहुत जो नमक है मैंने दो बार डाला है, फिर भी मैं इसमें एक चम्मच और नमक डाल दे रही हूँ। अब नमक हमारा जो है बिल्कुल परफेक्ट है। तो मैंने टोटल यहाँ पर ढाई चम्मच नमक डाले हैं इस। और मैं यहाँ पर फ्रेश क्रीम, अमूल की जो फ्रेश क्रीम आती है वो मैंने एक कटोरी जो आधा आधा कप होता है ना, मैंने वो कप भर कर लिया है।
और इसे डालकर अच्छे से मिला दीजिए। और अब मैं इसमें डालूँगी कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी को मैंने थोड़ा सा तवे में डालकर सेका और जब वो कुरकुरी हो गई उसे मैंने हाथों से क्रश करके इसमें डाल दिया है। और यहाँ पर मैं एक चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ। इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और मैंने धनिया को अच्छे से धोकर महीन में काट लिया, वो भी मैं इसे में मिला देती हूँ फ्रेंड्स। और मैं इसे थोड़ी देर के लिए पकाऊंगी बंद करके, फिर मैं आपको सर्व करके इसे दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा बनाने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप ट्राई करते हैं कैसी लगी आपको।
फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, उससे मेरी न्यू रेसिपी के नोटिफिकेशन आप तक आते रहेंगे और मैं आप लोगों के लिए तरीके से इंटरेस्टिंग रेसिपी लाती रहूँगी। तो मैं इसे एक बाउल में सर्व कर लेती हूँ। और रेसिपी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ट्राई करते हो मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो मैंने एक चम्मच घी लिया और उसमें थोड़े से काजू डालकर मैंने इसमें ऊपर से डाल दिए हैं, क्योंकि इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो फ्रेंड्स, इसे मैं जा रही हूँ लच्छा पराठे के साथ खाने और इसकी रेसिपी मैं बहुत जल्दी आप लोग के साथ में शेयर करूँगी, इसे मैंने कैसे बनाया है। आप यहाँ पर इसे नान के साथ, नान की रेसिपी मैं पहले शेयर कर चुकी हूँ बटर नान की, उसे देख सकते हैं आप कि मैंने उसे कैसे बनाया है। और उसका लिंक मैं आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों जगह दे दूंगी कि उसे मैंने कैसे बनाया, वहाँ से देख सकते हैं आप। तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू. फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।